हाय एवरीवन, जय माता दी। Welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope आप सब अच्छे होंगे। तो सोमवार का दिन है और नवरात्रि का आज जो है पांचवा दिन है। तो बस सुबह का ही टाइम है। सुबह का जैसे खाना पीना, पूजा पाठ सब कुछ हो गया है। नाश्ता वगैरह भी मैंने कर लिया है पूजा करने के बाद। और झाड़ू पोछा तो वही है, आजकल सुबह ही हो जाता है। तो मेरा कुछ काम जो है जल्दी उठने से थोड़ा ये फ़ायदा हो रहा है कि मतलब सुबह उतना जल्दी मतलब उठने का ये तो होता है कि बहुत जल्दी उठना पड़ जाता है, लेकिन ये फ़ायदा भी है कि काम झाड़ू पोछा का हो जाता है तो इस टाइम पे ना थोड़ा सा काम आसान हो जा रहा है और थोड़ा सा टाइम मिल जा रहा है। तो बस मैं लग गई हूँ यहाँ पे थोड़ा सा अलमारी जो है तन्मय के रूम का, इसमें ना कुछ सामान इधर उधर हो गए थे। होता क्या है, जब हम सुबह मतलब मैं सफाई करती हूँ ना तो सिर्फ झाड़ू पोछा सीधे सीधे लगाना स्टार्ट कर देती हूँ, झाड़ू लगाया पोछा लगाया। और जब सारा काम करने के बाद सफाई करती हूँ ना तो एक एक चीज़ देखती जाती हूँ, जहाँ जो गंदा है समेटना है सब कुछ मतलब, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगता है। अब सुबह उतना टाइम तो हम दे नहीं सकते, मतलब आधे घंटे के भीतर ही सारा कुछ करना होता है, तो उस टाइम तो बस सीधा सीधा ही काम होता है। तो अभी ये ना दो तीन दिन से काम जो है इधर उधर पड़ा हुआ था, कुछ समेटने वाला अच्छे से हो नहीं रहा था, कभी रात को कभी दिन में ऐसे ही होता है। तो अलमारी में बहुत सारा सामान बिखरा हुआ था, उसको मैंने सही किया। बेडशीट वगैरह जो साफ़ हुए थे उस रूम में थे उनको ले आई। और यहाँ का बेडशीट बदलना भी था। नवरात्रि जब से स्टार्ट हुआ है ना मैं इसको चेंज ही नहीं कर पाई, उस रूम का तो चेंज कर दिया मगर इसमें का रह गया। तो आज इसको भी जो है हटा दिया है, चल रही हूँ साफ़ करने। मौसम का तो मतलब कोई ठीक ही नहीं है, आजकल मौसम अजीब सा हो रखा है, लेकिन निकाल दिया है कि देखती हूँ। और इस वाले में आ गई हूँ तो यहाँ पे बस इसको झाड़ दे रही हूँ। इसको फिर एक दो दिन बाद जो है साफ़ करूँगी, अभी तो मतलब साफ़ ही है। इसका क्या है ना, ये मैंने मीशो से मंगाया हुआ है बेडशीट, तो ये कपड़ा इसका ना प्योर कॉटन नहीं है, तो इस वजह से ना बिछाने में थोड़ा सा मतलब आ, बिछाते समय तो सही है, लेकिन बाद में उठने बैठने के बाद ना थोड़ा सा मैसी हो जा रहा है। कॉटन वाला रहता है ना तो बिल्कुल एकदम पड़ा रहता है सलीके से, एकदम अच्छे से एक बार बिछ गया ना तो फिर पूरे दिन के लिए फ्री हो जाओ। लेकिन इसमें थोड़ी सी दिक्कत है, बाकी प्राइस के हिसाब से ये बहुत ही अच्छा है। क्वालिटी भी आ, मतलब इतनी भी ख़राब नहीं है, बहुत ही कम प्राइस में ही लिया है मैंने। तो बस ये सारे काम निपटाने के बाद बेडशीट वगैरह सही किया, यहाँ का जो है बेड ये सब पोंछ दिया। तो जो डस्टिंग का थोड़ा बहुत काम बचा रहता है, टेबल वगैरह भी पोछे मैंने। और अभी कपड़े प्रेस कर ले रही हूँ, तो इधर चार पाँच दिन से एक भी कपड़ा नहीं प्रेस कर रही थी। ये अपना ना खुद से ही आजकल कर लेते हैं, मुझे बोलते भी नहीं हैं।
और सुबह के टाइम करते हैं, ऐसा नहीं कि मतलब जब भी शाम को आए तो अपना दो तीन कर लिया, ऐसा नहीं है। सुबह जो पहन के जाना रहता है उसको कर लेते हैं। मेरे पास टाइम ही आजकल नहीं मिल रहा है, जब से नवरात्रि स्टार्ट हुआ है ना, नवरात्रि जब से क्या दो दिन पहले से ही सफाई से काम स्टार्ट हुआ, एक दिन किचन क्लीन किया, फिर एक दिन पूरे घर की सफाई हुई, एक दिन मंदिर हुआ और श्राद्ध भी था। तो मतलब बीच में एक आध घंटे का समय मिलता है, लेकिन उसमें ना थोड़ा सा आराम करना भी ज़रूरी हो जाता है कि लगातार काम करते रहो ना तो फिर दिक्कत हो जाती है। तो और जब से नवरात्रि स्टार्ट हुई है तब से तो सुबह शाम बिजी रहती हूँ, पूजा पाठ ये सब में थोड़ा सा ज़्यादा ही बिजी हो गई हूँ और थकान भी हो रही है अब ना मुझे, मतलब थकान सी लगती है जो है, नींद नहीं पूरा होना और काम ज़्यादा, तो हर बार ही ऐसा होता है। लेकिन मैं सोचती हूँ कि चलो कोई नहीं, नौ दिन माता रानी का जो है दरबार है, माता रानी की कृपा है, सब हो जाएगा और अच्छा भी लगता है, थोड़ी सी पॉजिटिविटी रहती है। बाकी तो फिर नौ दिन के बाद।
जब माता रानी की विदाई हो जाती है ना मतलब हवन वगैरह विसर्जन होता है तो उसके बाद इतना ज़्यादा सूनापन लगता है ना दो तीन दिन जैसे अजीब सा ही लगता है, जैसे लगता है एकदम खाली सा हो गया है घर। नौ दिन में इतना ज़्यादा हम व्यस्त रहते हैं ना कि उसके बाद बहुत खाली खाली सा लगता है। तो वही आज टाइम निकाल के जो है वो कपड़े वगैरह टाइम निकाल के क्या मतलब अभी सुबह वही साफ़ सफाई वाला समय बच जाता है, तो उसमें जो है कपड़े मैंने तन्मय के सारे प्रेस किए और इनका भी दो तीन था, तन्मय का तीन चार पैंट और शर्ट था वो सब कर दिया क्योंकि उसका रह जाता है, ये तो अपना कर लेंगे धीरे धीरे। तो वो सब किया धीरे धीरे अभी करूँगी। जैसे पहले दो तीन दिन थोड़ा सा बिजी ज़्यादा जाता है, लास्ट का जाएगा दो दिन, बीच में ये वाला समय थोड़ा सा फ्री रहता है। और मुझे मतलब बहुत ज़्यादा ऐसा नहीं है कि काम बहुत ज़्यादा है, सिर्फ वही पूजा पाठ और थोड़ा सा देखना होता है, अखंड ज्योति वगैरह जलाई है तो उसमें थोड़ा सा ध्यान देना होता है। तो बस वो सब काम करने के बाद किचन मैंने क्लीन नहीं किया था क्योंकि उसमें दूध रखा हुआ था, गैस पे चढ़ाया था, तो दूध हटाने के बाद बर्तन वगैरह धुले, किचन साफ़ किया और अभी जो है कपड़े भी डाल रखे थे। बारिश भी हुई है, देखिए इतने बीच में ना थोड़ी देर के लिए बारिश भी हो गई, यहाँ पे छत भीगा भीगा सा लग रहा है, तो बस तुरंत बारिश हुई और तुरंत जो है चला भी गया, तेज़ ही आई, मतलब वही छत वगैरह जो कपड़े थे सब भीग गए और उसके बाद जो है बंद हो गई। तो बेडशीट मैंने डाल ही दिया था मशीन में, फैला दिया है नीचे ही कि जब मौसम ख़राब होगा या जो भी होगा तो मैं तुरंत उठा लूँगी, ऊपर जाने का मन नहीं होता है। तो बस फिर दोपहर में बारिश वगैरह नहीं हुई, एक आध घंटे मैंने रेस्ट किया और अभी आ गई हूँ। ये बर्तन वगैरह लगाने थे और बर्तन थोड़े से ज़्यादा ही हो गए थे क्योंकि बहुत लेट आई मंजू आंटी, तो लेट जितना ही करती हैं ना बर्तन जो है बढ़ते जाते हैं, तो फिर बहुत ज़्यादा शाम के लिए कम होता है लेकिन सुबह के लिए ना ज़्यादा हो जाता है। तो ये सब लगाने के बाद फिर मैंने जो धुल के रखे हुए थे उनको भी लगा ले रही हूँ। उसमें से कुछ सूखे हैं कुछ नहीं भी सूखे हैं। तो जो नहीं सूखे हैं ना कप वगैरह, इनको रैक पे रखना होता है, तो या तो पोंछ के रखो या फिर जो है यहाँ पे सुखा के रखो। तो पोंछने में मुझे जैसे लगता है ना कि टाइम ज़्यादा लगेगा तो रख दो यहाँ पे, थोड़ी देर में सूख जाएगा। बर्तन अरेंज करना ना मुझे बड़ा भारी काम लगता है, जैसे धुलो फिर उसको जो है सूखने का इंतज़ार करो या फिर पोंछो उसके बाद लगाओ, बहुत टाइम लगता है। तो वो सब काम करने के बाद फिर ये आए तो इनको मैंने चाय वगैरह बनाई अपने लिए भी। पापा आज नहीं हैं, गए हैं बरच्छा में, जैसे नवरात्रि वगैरह स्टार्ट हुआ है ना तो शादी ब्याह वाला काम भी जैसे गोद भराई वगैरह हो गई, ये सब भी स्टार्ट हो गया, तो वो चले गए थे तो नाश्ता वगैरह नहीं बनाना था। फिर मैंने हमने चाय पी और उसके बाद मैं नहाने चली गई। नहाकर पूजा करना, तो शाम को मुझे सुबह से ज़्यादा टाइम मुझे शाम में लगता है। मैं पाठ वगैरह सब करती हूँ तो उसमें मुझे पैंतालीस मिनट करीब एक, एक घंटे ऐसे लग जाता है। तो वो सब करने के बाद अभी आ गई हूँ रात का खाना बनाने। तो आज रात के खाने में बन रहा है momos. तो तन्मय का मन था ना, आ, कल उसने मतलब आ, गया था मार्केट, तो वही मुझसे पूछ रहा था मम्मी momos में लहसुन प्याज होता है कि नहीं, खा सकते हैं कि नहीं, मेरा मन कर रहा था खाने का। तो बस वही है, हम माओ का ये होता है ना कि अगर बच्चे कुछ भी बोल दें तो ये होता है कि कब उसको बना दिया जाए। एक बार इन्होंने बोला कि रहने दो, काम बढ़ जाएगा, इस टाइम पे एक तो खुद ही कम समय है तो इसमें ये सब मत वो करो, लेकिन मेरा ही मन नहीं माना कि नहीं उसका मन है तो मैं बना देती हूँ। तो बस यहाँ पे चटनी के लिए टमाटर और मिर्च रख दिया था और इधर जो है सब्जियाँ वगैरह सब जो है चॉप कर ली हैं वही कटर में, और मिर्च और धनिया पत्ती ये कट किया है। बाकी और कुछ है नहीं, कुछ प्याज वगैरह लहसुन वगैरह कुछ डालना नहीं है। अदरक भी मंगाना मैं भूल गई, तो जो है उसी में बनाऊंगी। तो बस यहाँ पे गाजर डाल लिया है, उससे पहले थोड़ा वो जीरा डाला था तेल में और हरी मिर्च, और ये शिमला मिर्च डाल दे रही हूँ। और मसालों में धनिया पाउडर, जीरा पाउडर, गरम मसाला और अदरक की जगह मैंने सौंठ रखा हुआ था, जिंजर पाउडर जो है मंगा आ, मतलब पहले का ही रखा हुआ था, तो उसी को डाल दिया कि उसी से काम चला लिया जो है। तो ये momos ना बस सिर्फ मैदे की जगह अगर हम इसकी मतलब मैदे की जगह साबूदाना वगैरह यूज करें, साबूदाना को भी अच्छे से भिगा के बिल्कुल आटे की तरह करके अगर उसमें ये सारा जो है स्टफिंग भर के तैयार करें ना, तो वो व्रत में भी खाया जा सकता है। यहाँ पे मैं सादा नमक का इस्तेमाल करूँगी और इसकी जगह अगर सेंधा नमक का इस्तेमाल किया जाए तो बस ये व्रत के लिए एकदम परफेक्ट है जो है। इसमें कोई भी लहसुन प्याज या कोई भी ऐसा मसाला नहीं है।
जो हम व्रत में नहीं खा सकते। सिर्फ मैदे की जगह साबूदाने का यूज करना है, बहुत बढ़िया लगता है। और पेट भी मतलब अच्छे से व्रत वगैरह में एक बार खा लिया ना तो सही रहता है। तो बस यहाँ पे सोयाबीन भी पहले से मैंने बॉईल करके रखा हुआ था, उसको भी पीस लिया है और नमक डाल दिया। जिंजर पाउडर का ध्यान मुझे बाद में आया था, शुरू में नहीं था ध्यान, बाद में आया कि अरे रखा हुआ है, तो उसको मैंने इसमें डाल दिया है। तो बस ये भुनता रहेगा तब तक इधर जो है टमाटर मिर्च ये सब हो गया है, तो इसको भी डाल ले रही हूँ इसमें ग्राइंडर में। अभी पीसूँगी नहीं क्योंकि ये बहुत गर्म है, तो अभी पीसने में थोड़ी सी दिक्कत हो जाएगी, तो इसको ना डाल के सब रख दे रही हूँ। और तब तक momos बनाऊँगी, ये ठंडा हो जाएगा तो फिर इसको पीस के जो है सिर्फ पीसना ही है और थोड़ी देर के लिए जो है फ्राई करना, बहुत टाइम नहीं लगता है इसमें। तो ये सब छील के ये सब करके रख दे रही हूँ कि बस momos बनाते समय भी ना बस ये ठंडा रहेगा तो बस पीस दूँगी। तो यहाँ पे सारी तैयारी हो गई है, कढ़ाई रखा है, मेरे पास स्टीमर नहीं है momos बनाने वाला, इसी से जुगाड़ लगा के बनाती हूँ। और बहुत कम ही बनाना होता है ना, ऐसा तो है नहीं कि हफ्ते दिन में दस दिन में ये बनता है, महीने दो महीने में कभी एक आध बार बन जाता है। तो मैं बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं समझती हूँ, अगर बन जाता है जुगाड़ से भी तो उसको क्या ही लेना, या फिर मतलब ऐसा भी नहीं है कि कभी नहीं लूँगी, आ, मतलब दिमाग में रहता है कि कभी ले लूँगी जैसे, लेकिन फिर जब बनाती हूँ तो ये होता है कि आज तो बन गया तो अभी तो ज़रूरत है नहीं, और फिर जब बनाना होता है तभी ध्यान आता है। तो आटा मैंने ना सबसे पहले ही लगा लिया था, सारी तैयारी करने से पहले ना आटा ही लगा के रख लिया था, तो आटा तैयार ही था। बस यहाँ पे momos बनाई और ये थाली जो है ढकने वाला है, जाली वाला, उसी में तेल लगा के momos रख दिया है। बस ये गलती हुई मुझसे कि momos मैंने ना बिल्कुल जल्दी जल्दी के चक्कर में थोड़ा सा टाइम हो गया था तो बिल्कुल सटा सटा के रख दिया है, तो लास्ट में ना हल्का हल्का चिपक गया। थोड़ा सा दूरी पे रखना होता है, आ, मतलब मैंने कम से कम आठ या नौ आता, उसकी जगह बारह कम रख दिया है, तो ज़्यादा ही हो गया। तो बस उधर हो रहा है momos और यहाँ पे चटनी डाल दी है, तो इसमें भी सिर्फ जीरा ही डाला है और वही पाउडर डाल दिया है और नमक और चीनी। तो ये चटनी भी व्रत में खाया जा सकता है। सरसों के तेल की जगह रिफाइंड तेल यूज कर सकते हैं, या जिसको घी पसंद है वो घी। बाकी सारी चीज़ें जो है नमक की जगह सेंधा नमक बस। और ये चटनी भी व्रत में इस्तेमाल की जा सकती है। तो यहाँ पे देखिए momos बन के बिल्कुल तैयार है और कितना फूला फूला बना हुआ है बड़ा। और मार्केट का ना, मतलब हम लोग मार्केट से मंगाते हैं लेकिन कभी भी ना मन संतुष्ट नहीं होता है मार्केट का momos खा के। घर पे एक बार बनाओ ना, भले ही काफ़ी दिन बाद बनाओ, लेकिन मन जो है ना बिल्कुल जैसे कहते हैं ना तृप्त हो जाता है, वो वाला हाल हो जाता है। ये तो कभी मार्केट का मतलब एक आध किसी तरह खा लेंगे, लेकिन घर पे देखिए मैं मतलब इतना बनाई हूँ और सारा ख़त्म हो गया। लास्ट में सिर्फ चार momos बचे थे सुबह के लिए, बाकी सब ख़त्म हो गया। पापा थे नहीं, नहीं पापा रहे होते ना तो एक भी नहीं बचता। तो बस यहाँ पे जो है लगा दी है दोनों लोगों की प्लेट। अभी मेरे मेरे लिए ना बन रही है ये, मैंने दो तीन है एक्स्ट्रा, तो मैंने सोचा हो सकता है इन लोगों को चाहिए, तो अभी मैं अपने लिए मैंने प्लेट नहीं लगाई है। तो यहाँ पे मस्ती भी चल रही है, हंसी मजाक खूब हो रहा है जो है, और अच्छा लग रहा है इनको भी ना, मतलब बाहर का तो ये खा नहीं पाते हैं, तो घर पे ऐसा बनता है ना तो खूब मज़े से मतलब आराम से खाते हैं। बाहर का बिल्कुल भी कभी लेते नहीं, इनको नुकसान भी कर देता है। वही मैदे का मैं घर पे बनाती हूँ तो कोई उतनी दिक्कत नहीं होती है, और बाहर का अगर दो से तीन momos इन्होंने खा लिया तो अगले दिन मतलब पेट दर्द एकदम होना ही होना है। तो वही है, घर की चीज़ों में और बाहर की चीज़ों में बहुत अंतर हो जाता है। मेहनत तो लगती है बनाने में, लेकिन ये है कि मन बिल्कुल ना जो है संतुष्ट हो जाता है, अच्छा लगता है जो है। मैं भी, मुझे भी momos बहुत पसंद है और तन्मय को भी, दोनों लोगों को। लेकिन मार्केट का मैं मंगवाती हूँ, लेकिन खाने के बाद ना वो चीज़ नहीं मतलब आता है, वो नहीं मिलता है कि हाँ momos खाने के बाद। कई जगह से मन मंगाया मैंने, लेकिन उतना टेस्ट नहीं आता है। एक आध जगह है जो बहुत स्पेशल है, वहीं की अच्छी लगती है, बाकी और इधर जितना भी लोकल मिलता है ना वो सब एकदम कुछ उसमें पता ही नहीं चलता है। तो बस मैंने भी खाना खाया और सारे सामान वगैरह इधर जो है किचन का सब समेटा। चटनी बची थी उसको भी रख दिया है कांच वाले बॉटल में भर के, और momos भी सिर्फ चार बचा है, तो वही सुबह मैं और तन्मय दोनों लोग ले लेंगे दो दो। तो यहाँ पे किचन क्लीन कर दिया है, डब्बे वगैरह जो थे उनको भी पोंछना था, उसमें भी थोड़े से दाग वगैरह दिख रहे थे, तो वो सब साफ़ किया। और टाइम ना बहुत ज़्यादा हो गया था, हम लोग खाते समय ना बातचीत चलने लगी, हंसी मजाक, तो उसमें आधा घंटा करीब जो है चालीस मिनट मुझे खाना बनाने में भी लेट हुआ। उसके बाद खाना खाने के बाद भी हम लोग ना बैठ के वही बात जब होने लगती है ना और फिर हंसी मजाक जब मस्ती चलने लगती है तो उठने का मन भी नहीं होता। ये होता है चलो काम तो रोज़ ही करना है, आज थोड़ा सा टाइम दे दिया जाता है जो है। तो वही सब होने लगा, उसमें थोड़ा लेट हो गया। तो उसके बाद मैं आई तो जल्दी जल्दी बस यहाँ का काम ख़त्म कर रही हूँ। अभी थोड़े बहुत और काम है तो वो सब भी मुझे निपटाने हैं, तो सोने में ना मुझे काफ़ी लेट हो गया। यहाँ पे ये सेव वगैरह आया था तो इसको धो दिया था मैंने शाम को ही जब आया था तभी, तो अभी हल्का सा सूख गया है तो इसको लगा के बास्केट में उधर रख दिया। और तन्मय का मन होने लगा ना ये लस्सी पीने का, मतलब उसका हो रहा था कुछ मीठा खाने का या ठंडा ठंडा सा, तो ऐसे तो नुकसान करेगा ही, लेकिन अब उसका मन हो रहा था तो मैंने सोचा ठीक है चलो मैं बना देती हूँ। दही उसने आज दोपहर में खाई नहीं थी तो वही उसी का जो है लस्सी बना दे रही हूँ।
इनको दूध पीना था तो इनको दूध दे दिया है और बाकी का सारा काम ख़त्म हो गया है। एक आध काम बाहर के छत के करने हैं जो है तो वो सब करूँगी और फिर जो है सोने जाऊँगी। तो बस वीडियो का एंड भी यहीं पे कर रही हूँ। आज का व्लॉग कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। मिलूँगी नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye, thanks for watching.